स्वागत है आपका फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पी ओ वी हॉरर स्टोरीज में जहां आपको हर दिन नई कहानी सुनने का मोका मिलता है अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो और अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो कर लें जिससे हमारी और भी ड आया पड़ गया तो उसे कोई नहीं बच सकता वहां रहने वाले लोग उस जगह को डाइन कोर्ट के नाम से जानते है डाइन कोर्ट में सुरज डूबने के बाद कोई जानवर भी गलती से नहीं जाता क्यूंकि वहां रह रही डाइन को ये बिलकुल भी नहीं पसंद की अवनीत और रजत शाम साथ बजे घूम फिरकर अपने घर की ओर अपनी बाइक से वापस जा रहे थे तभी रजत ने अवनीत से कहा अबे भाई बाइक रोक जल्दी रजत की बात सुनकर अवनीत ने तुरंत बाइक की ब्रेक मारी और कहा अबे क्या हुआ भाई फिर रजत ने कहा अरे भाई तु इस रास्ते से क्यों बाइक ले जा रहा है तुझे पता नहीं क्या अब सूरज डूब गया है और सूरज डूबने के बाद कोई इस रास्ते से नहीं जाता फिर अवनीत ने कहा पर क्यों भाई ऐसा क्या है इस रास्ते में फिर रजत ने कहा अरे तुझे सच में नहीं पता, क्या इस रास्ते में क्या है? फिर अवनीत ने कहा, भाई, तुझे तो पता ही है, मैं दस साल बाद कल ही तो गाव आया हूँ तो मुझे कैसे पता होगा? अवनीत की बाद सुनकर पिर रजत ने कहा, अरे यार, तुम लोग भी शहर चले जाते हो? फिर गाव के बारे में सब भूल जाते हो? फिर रजत की बाद बीच में ही काटते हुए अवनीत ने कहा, अरे भाई, घ्यान मत पेल और सही से बता कि क्यों नहीं जा सकते अभी यहां पिर रजत ने कहा भाई तू मुझे बोलने देगा तब ही तो बताऊंगा कुछ फिर अवनीत ने कहा अच्छा चल अब बीच में कुछ नहीं बोलूंगा तू बता अब फिर रजत ने बताते हुए कहा तो सुन भाई जब हम सुभह इस रास्ते से जा रहे थे तो तूने पिर रजत की बात बीच में ही काटते हुए अवनीत ने कहा कौन सी जगह है फिर रजत ने कहा भाई पूरी बात सुन तो ले पहले वो जगह है दो किलो मीटर आ गया है उसे लोग डाइन कोट के नाम से जानते हैं वो डाइन कोट लगभग 300 मीटर तक फैली हुई है और उस शायद यह देखा ही होगा कि उस पूरे डाइन कोट में बस हड्डियों के कंकाल ही पड़े हुए हैं क्यूंकि इस जगह पर अगर कोई जानवर भी जाता है तो वो जिन्दा नहीं बचता रजत की सारी बात सुनने के बाद अवनीत बड़ी जोर-जोर से हसने लगता है इतना बोलकर अवनीत फिर से जोर-जोर हसने लगता है पर रजत समझ था कि शहर के लोग भी जल्दी से किसी भूतों या डायन जैसी चीजों पर विश्वास नहीं करते इसलिए रजत फिर अवनीत से बोलता है भाई तुझे विश्वास वो या ना हो पर भाई हम अभी इ ये दूसरे वाले रास्ते की तरफ मोड़ दे फिर रजत की बात सुनकर अवनीत बोलता है भाई में दस साल बाद जरूर आया हूँ पर मुझे यह पता है कि ये रास्ता पांच किलोमीटर सौटकर्ट है इसलिए हम इसी रास्ते से जाएंगे फिर रजत कहता है यार तुझ गूमना ही तो था आज और इसी बहाने चल थोड़ा और घूम लियो इसलिए भाई उस दूसरे वाले रास्ते से चल ले भाई इस बार अवनीत रजत की बात मान जाता है और बाईक दूसरे रास्ते की तरफ मोड़ देता है फिर उसके बाद दोनों उस दूसरे वाले रास् से कहता है, भाइ चल मान लिया, वो डआईन कोट में सच में डआईन है, पर कभी ऐसा हुआ हैं कि कोई रात को वहाँ गया हो, और वापस भी सही सलामत आगया हो. अवनीत की बात सुन कर फिर रजत ने कहा, हाँ भाई, वापस तो आया है, पर सही सलामत नहीं आया फिर अवनीत ने कहा कौन आया है और उसके साथ ऐसा क्या हुआ जो तू बोल रहा है कि सही सलामत नहीं आया फिर रजत ने कहा तू बिरजेश को जानता ही होगा फिर अवनीत ने कहा कौन बिरजेश अवनीत की बात सुनकर फिर रजत बोलता है अरे वही पिर्जेश जिसे बच्पन में सब नागिन बोलते थे, अब याद आया कुछ है। फिर अवनीत ने अपना सर खुजाते हुए कहा, हाँ हाँ वही ना, जिसकी हमेशा नाग बहती रहती थी, और सब बोलते थे कि नागिन का जहर निकल रहा है, इसलिए सबने बाद में उसका नाम ही नागिन रख दिया था, फिर रज़त बोलता है, हाँ वही नागिन। फिर से रज़त की बाद बीच में ही काठते हुए अवनीत ने कहा, वही नागिन वहाँ से वापस आया था, पर वो अभी सही हैं या नहीं। फिर रज़त ने कहा, ना यार, वो अब बिल्कुल स जिन्दगी बर्बाद कर ली उसकी शादी भी होने ही वाली थी पर उसकी इसी हालत होने की वजह से उसकी शादी भी टूड गई पर अब हम क्या कर सकते हैं फिर रजत की बात खत्म होते ही अवनीत बोलता है पर उसे हुआ क्या है तु बार बार बस यही बोल रहा है कि उसने अपनी जिंदगी बरबाद कर ली पर उसके साथ हुआ क्या है यह भी तो बता फिर रजत बोलता है तो सुन भाई, यह बात आज से लगभग एक साल पहले की ही होगी उस दिन शाम के समय जब हम चार-पांच लड़के गाव के चौराहे पर बैठे मस्ती कर रहे थे और नागिन भी उस समय हमारे साथ में ही था पर बातों ही बातों में उस डाइन कोट की बात छिड़ गई पर उस बातों नागिन का कहना था कि डाइन कोट में कोई डाइन वायन नहीं रहती इसी बात में काफी देड तक जब बहस चलती रही तभी हमारे ही गाव के राहुल ने नागिन से कहा नागिन तू नहीं मानता ना कि उस डाइन कोट में कोई दया नहीं है फिर नागिन ने कहा ना मैं नहीं मानता और ना ही मुझे ऐसी की भी बात पर विश्वास हैं फिर राहुल ने कहा चल आज देखते हैं तेरे अंदर कितनी हिम्मत है अगर तू आज रात आठ बजे उस रास्ते को अकेले पार कर लेगा तब हम मानेंगे कि तू सच में हिम्मत वाला है हम सब वहां बैठे बैठे दोनों की बाते सुने जा रहे थे और हमें बस यही लग रहा था कि दोनों बस मजाक कर रहे हैं और कुछ नहीं पर फिर नागिन ने कहा ठीक हैं मैं आज जाओंगा पर मुझे क्या मिलेगा फिर राहुल ने कहा चल ठीक हैं फिर लगी 2000 रुपे की शर्त अगर तू उस रास्ते को पूरा पार कर गया तो मैं तुझे 2000 रुपे दूँगा मगर तू उस रास्ते अगर वापस आया तो मैं तुझे दो हजार रूपिय दूँगा फिर नागिन ने कहा हाँ चल ठीक हैं लग गई शर्त नागिन तुरंट उसके बाद जाता है पर हम सब उसे बार बार जाने से मना कर रहे थे की भाई मत जा मत जा क्यूंकि हमने पहले भी कई लोगों वहाँ जाकर मरते हुए देखा था इसलिए हम उसे मना करें जा रहे थे पर वो हमारी बात नहीं मान रहा था फिर उसके बाद जैसे ही रात के आठ बजे वैसे ही हम सब उस रास्ते के पास पहुँच गए फिर उसके बाद हम में से दो लड़के तुरंत बाइक से रास्ते के आखिर में खड़ी हो गए जहां से मैंने अभी तुझे जाने को मना करा था दो लड़के तो वहाँ चले गए पर तीन लड़के अभी भी नागिन के ही साथ खड़े थे तभी राहुल ने नागिन से कहा भाई ले बाइक पर तुझे कुछ होगा तो उसमें मेरी कोई जिमेवारी नहीं होगी फिर राहुल की बात खत्म होते ही मैंने कहा भाई नागिन एक बार और सोच ले दो हजार रूपिय से कुछ नहीं होता फालतु में तुझ खत्रा मोल ले रहा है फिर नागिन ने कहा भाई तु चिंता मत कर मुझे कुछ नहीं होगा फिर उसके बाद नागिन ने राहुल से उसकी बाइक की चावी ली और तुरंत बाइक स्टार्ट करके निकल गया पर हम जो तीन लड़के जो वही पर रुके थे हम वही खड़े खड़े उसका इंतजार कर रहे थे कि कहीं वो वापस ना आ जाए पर लगभग आधे घंटे तक जब वो वापस नहीं आया तो हमने दूसरी और खड़े लड़कों को फोन लगाया पर उनका कहना था कि वो अभी तक वहां नहीं पनुचा है हमने जैसे ही यह सुना तो हम काफी गबरा गए क्यूंकि वो रास्ता मुश्किल से 20 मिनट का ही होगा और हमें उस समय कुछ समझ में भी नहीं आ रहा था कि हम क्या करें पर तभी हमने सोचा कि अब हमें उन सब के पास जाया जाए फिर सोचेंगे कि क्या करें फिर उसके बाद हम तीनों दूसरे रास्ते से होकर और वैसे भी उसके फोन में नेटवर्क होता भी कैसे क्यूंकि वो जिस रास्ते से आ रहा था वो रास्ता पूरा जंगल वाला था फिर उसके बाद जब रात के साड़े 9 बज गए तब मैंने सब से कहा भाईयो मुझे लगता है हम सबको एक साथ वहां जाकर नागिन को ढूंड़ना चाहिए क्यूंकि वो हमारी ही वजह से मुसीबत में फसा है फिर राहुल ने कहा अबे तु पागल तो नहीं हो गया है हमारी वजह से कैसे वो खुदी हीरो बन रहा था कोई क्या करें फिर राहुल की बात सुनकर मैंने गुस्से में कहा तू तो चुप ही हो जा जब तुझे पता ही है कि उस रास्ते में डायन रहती है तो क्या जरूरत थी तुझे शर्त लगाने की और बोल रहा मेरी क्या गलती है वो हमारा दोस्त है हमें उसे ढूंटने जाना ही चाहिए फिर मेरी बात खत्म होते ही हमारे ही साथ के लोकेश ने कहा रजट सही तो बोल रहा है राहुल हमारी क्या गलती है हम सब क्यों मरने जाए वहाँ वो खुदी ही तो हीरो बन रहा था हमने तो पहले ही मना करा था उसे पर वो माना ही नहीं फिर मैंने कहा भाई तुम दोनों कैसी बात कर रहे हो वो हमारा दोस्त है हम उसे ऐसे तो छोड़ नहीं सकते इसलिए भाईयो चलो उसे ढूंड कर आते हैं फिर मेरी बात सुनकर एक दो लड़के जाने को त्यार तो हो गए पर राहुल और लोकेश अभी भी जाने को त्यार नहीं हो रहे थे पर फिर मैंने उन दोनों से कहा अबे अगर उसकी जगह अभी तुम दोनों में से कोई होता तो नागिन भी कभी ऐसा नहीं करता वो एक सच्चा दोस्त है पर पता नहीं वो कैसे होगा क्या पता हम अभी वहां जाये तो हम उसे बचा ले इस बार मेरे इतना कहने के बाद वो दोनों भी हमारे साथ उस डायन कोट में नागिन को ढूंडने को जाने को त्यार हो गए फिर उसके हम पांचो अपनी अपनी बाइक पर बैठे और नागिन को ढूंडने जाने को जैसे ही जाने को हुए वैसे ही हमने देखा आगे उसी डायन कोट वाले रास्ते से कोई बाइक से हमारी ही ओर चला आ रहा है उस बाइक को अपनी ओर आते देख फिर हम सब वहीं रुख कर उसका इंतजार करने लगे फिर उसके बाद जब वो बाइक हमारे पास आकर रुकी तो हमने देखा वो और कोई नहीं बलकि हमारा दोस्त नागिन ही था उसके वहां आते ही हम सब उससे बार बार यही पूछ रहे थे कि उसे वहां से आने में इतनी देर क्यों लगी कही तेरे साथ कुछ हुआ तो नहीं पर वो हमारी बाद का कुछ जवाब नहीं दे रहा था हमें यह देखकर बड़ा ही अजीब भी लग रहा था क्यूंकि वो उस समय काफी बदला-बदला सा लग रहा था मतलब वैसे वो हमेशा कुछ ना कुछ बोलता ही रहता था पर वहां से आने के बाद से वो कुछ नहीं बोल रहा था पर हमारे बार बार पूछने पर उसने बस इतना ही कहा वो दिव्या इतना बोल कर वो फिर से चुप हो गया फिर उसके बाद मैंने उससे पूछा भाई कौन दिव्या और तुझे वहाँ आने में इतनी देर कैसे हो गई मेरे इतना कहने के बाद नागिन ने इस बार तुरंत कहा वो लड़की जो मुझे अभी डायन कोट के पास मिली थी यही तो दिव्या है नागिन के इतना बोलते ही हम सब के होश उठ गए क्यूंकि वो डायन कोट बिल्कुल जंगल के बीच में है तो कोई लड़की इतनी रात को कैसे आ सकती है इसलिए फिर मैंने बड़ी ही हैरानी के साथ कहा डायन कोट में कोई तुझे कैसे मिल सकता है क्यूंकि सूरज डूबने के बाद तो कोई उस रास्ते से नहीं जाता तुने उस लड़की से पूछा नहीं कि वो कहा रहती है फिर मेरी बात का जवाब देते हुए नागिन ने कहा मैंने पूछा था फिर उसकी बाद बीच में ही काटते हुए लोकेश ने कहा तो उसने क्या कहा फिर नागिन ने कहा उसने कहा उसका घर उसी डायन कोट के पिछे हैं वो वही रहती है और हाँ उसे यह भी कहा कि वो उस डायन कोट में रात में घूमती रहती है पर उसने तो कभी वहाँ कोई डायन नहीं देखी तो चलो, मैं अब शर्थ जीत गया फिर उसके बाद नागिन अपनी बात खत्म कर चुका था पर हम सब तभी भी कुछ नहीं बोल रहे थे क्योंकि दिन के समय में हम सब भी उस डायन कोट वाले रास्ते से कई बार गए थे पर हमने तो कभी भी उस डायन कोट के पिछे कोई घर नहीं देखा था और मुझे उपर से एक बात और चुब रही थी कि नागिन ने यह भी कहा था कि वो लड़की रात भर उस डायन को में घूमती रहती है पर क्यों? वही सब मैं सोच ही रहा था तभी हम सब को ऐसे चुप देख फिर नागिन ने कहा अरे क्या हो गया? तुम सब को ऐसे चुप क्यों हो गए? फिर मैंने कहा पर भाई अभी तुने कहा कि वो लड़की रात में उस डायन कोट में घूमती रहती है पर तुने उससे ये नहीं पूछा कि तुम रात में उस डायन कोट में क्यों घूमती हो? फिर मेरी बात का जवाब देते हुए नागिन ने कहा अभे भाई तुझे मैंने अभी तो बताया कि उसका घर ही है वहाँ तो वो घूम लेती होगी घर से निकल के इतना बोलकर फिर उसने राहुल की तरफ देखा और कहा हाँ भाई हो गया तेरा चल अब मेरे पैसे निकाल फिर उसके बाद राहुल ने अपनी जेब से दो हजार रुपिय निकाले और नागिन को देते हुए कहा भाई तुझे सच में वहाँ कोई डायन नहीं मिली फिर उसकी बाद खत्म होते ही मैंने अपने मन में ही कहा मिली ना मुझे तो लगता है कि वो दिव्या ही डायन है मैं यही सब सोच रहा था तभी फिर नागिन ने राहुल से कहा अबे तुझे कितनी बार बताओ कि मुझे कोई डायन नहीं मिली इतना बोलकर नागिन ने तुरंत राहुल के हाथ से दो हजार का नोट ले लिया और फिर अपने घर की ओर जाने लगा फिर उसके जाने के बाद मैंने अपने साथ वाले लड़कों को कहा भाईयो मुझे तो लगता है कि जो इसे दिव्या नाम की लड़की मिली है वही डायन है फिर मेरी बात बीच में ही काटते हुए लोकेश ने कहा पर भाई अगर दिव्या ही डायन थी तो उसने नागिन को क्यों कुछ करा भाई मुझे तो लग रहा है हम फालतू में ज्यादा सोच रहे हैं और मुझे भी लगता है कि डायन कोट में कोई डायन नहीं है इसलिए मैं कहता हूँ अब घर चलते हैं यहां फालतू में समय बर्बाद करने से कुछ नहीं मिलेगा लोकेश के इतना बोलने के बाद हम सब उस दिन फिर अपने अपने घर चले गए और मैं भी अपने घर जाकर सो गया पर अगले दिन जब मुझे नागिन की खबर मिली तो मेरे होश उठ गए क्यूंकि मुझे एक लड़के ने आकर बताया कि नागिन कल पूरी रात तक तो ठीक था पर जैसे ही सुबह उसके घर वालों ने उसे उठ कर देखा तो उनके भी होश उठ गए थे क्यूंकि उन्होंने देखा कि नागिन पागलों वाली हरकतें करें जा रहा हैं उसने अपने पूरे शरीर में काट काट कर दिव्या सिर्फ मेरी हैं मैं दिव्या के बिना एक पल भी नहीं रह सकता